पहले नमबर एक ऐसी कौन से चीज है जो खेट में हरी, बजार में काली और घर में लाल हो जाती है सोचिए और अपना अजर मुझे कमेंट करके बताईएगा आपके पास सोचने के लिए 10 सकें का टाइब है आपका समय सुरू होता है अब दोस्तों इसका सही जबाब है चाय की पत्ती पहले नमबर दो इन दोनों पिक्चर्स को ध्यान से देखिए और इन दोनों पिक्चर्स में चार डिफरेंस ढूंड़िए और हमें कमेंट करके बताईएगा आपके पास 10 सेकें का टाइब है आपके समय सुरू होता है अब तो दोस्तों क्या आपने ढूंड लिया था अगर नहीं तो चलिए ढूंडते हैं पहला डिफरेंस यहां है दूसरा यहां पर है तीसरा यहां पर और चाथा डिफरेंस यहां पर है तो दोस्तों आप मुझे कमेंट करकर बताईए आपने कितना डिफ्रेंस टून रहा था पहली नमबर तीन इस इमेज को ध्यान से देखिए आपको इस इमेज को देखकर कलर का नाम गेश करना है आपके पर सुचने के लिए दस देकें का टाइम है आपका समय सुरू होता है अब आंसर देखने से पहला प्रांसर कमेंट कीजिएगा दोस्तों पहली वाली इमेज है पी की और दूसरी सी एच की और हम ये दोनों इमेज को मिलाएंगे तो हो जाएगा पीच कलर दोस्तों क्या आपका भी यही जवाब था तो इसी बात पर इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देजिएगा पहली नमबर चार इसी ध्यान से देखिए और इसमें और वन आउट को ढूंड़िए आपके पस उसने के लिए 10 सेकेंग का टाइम है आपका समय सुरूत है अब चलिए दोस्ते इस कांसा ढूंड़ते हैं यहाँ पर ये वाला इमोजी और वन आउट है पहली नमबर पांच इस इमेज को ध्यान से देखिए आपको इस इमेज को देखकर लड़की का नाम गेस करना है आपके पस उसने के लिए 10 सेकेंगा टाइम है आपका समय सुरूत है अब दोस्ता आंसर देखने से पहला अपना से कमिट कीचिएगा इसमेज है फ्लावर की फ्लावर को हम हिंदी में फूल भी कहते है और दूसरे वाली इमेज है मनी की हम ये दोनों इमेज को मिलाएंगे तो हो जाएगा फूल मनी तो दोस्ता आप मुझे कमेंट फिक्र बताईएगा आपको इसका आंसर कितने से के में पता चल गया था